Welcome to Eklavya Snatak and I am Sachin. और आज की इस video में हम सभी BA programme से जो आपका Popular culture नाम से जो पेपर है, ठीक है, HISTORY SEC का, इसकी Unit 1 है अंडरस्टैंडिंग Popular culture और इसका जो पार्ट ए है वो हमें पढ़ना है, जिसका टॉपिक है defining popular culture, popular culture as folk culture, mass culture as the other of high culture, people's culture. तो जितने भी टाइप्स के कल्चर हैं वो सब मैं आपको पढ़ा दूंगा। D U S O L N C web सभी के लिए ये video इंपॉर्टेंट है और काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। अगर आप कुछ भी पूछना चाहें तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज भेज सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आप सभी के स्क्रीन के सामने लिखा हुआ है। और अगर आप टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना चाहते हैं तो एकलव्य स्नातक 1 सर्च मार के आप हमारे जो है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो सिलेबस की अगर मैं बात करूं तो Unit 1 आज हम पढ़ने वाले हैं जो कि है अंडरस्टैंडिंग Popular culture, और इसका जो पार्ट ए है, टाइटल मैंने आपको पढ़ के बता ही दिया है, ठीक है। तो पार्ट ए हम करने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं अब हम, और उसके बाद ये भी आपका सिलेबस है। अगर आपके पास इनकेस सिलेबस नहीं है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। आपके सामने मैंने सिलेबस दिखा दिया है। इंट्रोडक्शन के साथ स्टार्ट करते हैं हम। Popular culture जो है हमारी यूनिट है। So since India is a vast country, हमारा एक बहुत बड़ा देश है, डाइवर्सिटी से भरा हुआ देश है, अलग-अलग कल्चर्स के लोग यहाँ पे रहते हैं, ठीक है। और इसी तरीके से हम ये कह सकते हैं कि हमारी कंट्री जो है वो कल्चरल रूप से काफ़ी वेल्दी है, ठीक है। हमारे यहाँ पे बहुत सारे कल्चर्स हैं जो मैं आपको बताऊंगा। In metropolitan cities have emerged as informal cultures which have become popular among the people. So formal cultures भी हैं, इनफॉर्मल कल्चर्स भी हैं, और the customs, ideas, beliefs etcetera of a particular society, country, ठीक है। किसी भी देश या किसी भी सोसाइटी में जो आइडियाज होते हैं, जो कस्टम्स होते हैं, जो बिलीफ्स होते हैं पॉपुलरली जो माने जाते हैं, ठीक है, वही हमारा क्या है यहाँ पे कल्चर है। और आगे अच्छे से समझें तो culture is how a society lives, ठीक है, कैसे एक सोसाइटी में लोग रहते हैं, यही कल्चर है। तो कल्चर में क्या है, वहाँ की एजुकेशन कैसी है, वहाँ के लॉज कैसे हैं, सेलिब्रेट कैसे करते हैं वहाँ के लोग, उनका खाना या क्विजीन कैसा है, रिलीजन क्या है जो वो फॉलो करते हैं, उनकी हैबिट्स क्या है, उनके कस्टम्स क्या हैं, उनके रिचुअल्स क्या हैं, उनका डांस फॉर्म कैसा है, ये सारा आपका कल्चर में इंक्लूडेड होता है। उनकी ड्रेसिंग सेंस कैसी है, ठीक है, सो ये सब आपका कल्चर होता है। I hope ये तो आपको पता ही होगा। अब हम पढ़ते हैं Popular culture को और अच्छे से। Popular culture is understood to be the accumulated store of cultural products such as music, art, literature, fashion, dance, film, television, radio, etc., which are primarily used by non-elites or common people. देखो, एक तो होते हैं एलिट क्लास के लोग जो बहुत अमीर होते हैं, और एक होते हैं आम लोग। तो आम लोग जिस भी म्यूजिक को सुनते हैं, आर्ट को जानते हैं, लिटरेचर को जानते हैं या पढ़ते हैं, जो भी फैशन वो करते हैं, जो डांस फॉर्म उनकी है, जो फिल्म टेलीविजन जो भी वो चीज़ देखते हैं, कॉमन लोग, ना कि एलिट क्लास, ठीक है, वही आपका Popular culture है जो ज्यादातर जहां पे चलता है।
So popular culture is largely understood as the culture of general masses of people. So normally जो भी लोगों का कल्चर होता है बड़े पैमाने पर, वो आपका Popular culture होता है। Popular culture is generally recognized by members of a society as a set of the practices, beliefs and objects that are dominant or prevalent in a society at a given point of time. किसी भी एक टाइम पीरियड के अंदर हर कल्चर में कोई ना कोई डेवलपमेंट्स होते हैं। आप नाइन्टीज का कल्चर देखोगे तो वहां पे ड्रेसिंग सेंस अलग था, उसकी फिल्में अलग थी, उसके डांस अलग थे नाइन्टीज में, उनके गाने अलग थे। लेकिन आज जब आप देखते हो किस तरीके से ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर आप यहाँ पे जब आते हो तो आपको पता चलता है कि ये सारी चीजें डेवलप हो रही हैं और अलग-अलग तरीके से अब नया एक Popular culture आ रहा है। ठीक है, आगे देखते हैं। Popular culture is the set of practices, beliefs, objects that embody the most broadly shared meanings of a social system. Society में जो ब्रॉडली जो सभी चीजें जो लोग करते हैं, ठीक है, चाहे मीडिया की चीजें हो, एंटरटेनमेंट हो, अपने फ्री टाइम में लोग क्या कर रहे हैं, उनका खाना कैसा है, उनके फैशन ट्रेंड क्या है, बातें किस लैंग्वेज में करते हैं, ये सब कल्चर का ही एक हिस्सा है Popular culture का। As the culture of the people, popular culture is determined by the interactions between people in their everyday activities. अपनी डे टू डे एक्टिविटीज में लोग क्या करते हैं, उनके ड्रेसिंग स्टाइल क्या है, कौन से स्लैंग्स यूज कर रहे हैं, उनके रिचुअल्स क्या हैं, खाना कैसा है उनका, ये सब आपके Popular culture के एग्जाम्पल्स हैं। So in the modern West, pop culture refers to cultural products such as music, art, literature and fashion, dance. Western भाषा में कहें तो वो ये मानते हैं Popular culture क्या है कि मेजोरिटी ऑफ द सोसाइटी के अंदर जो पॉपुलेशन है वो जिस भी तरीके का गाना सुनती है, जो डांस देखती है, फिल्म देखती है, टेलीविजन पे जो देखती है, रेडियो में जो आता है, जो फैशन है, वही Popular culture है। ओके, फिर आता है High culture या फिर elite culture. So generally high culture का मतलब होता है it's refer to the culture of upper class, जो बड़े लोग होते हैं यानी कि पैसों में, वो उनका जो कल्चर है वो एलिट कल्चर होता है, जो एजुकेटेड बहुत ज्यादा लोग हैं। High culture is generally associated with the appreciation of what is sometimes referred to classical और हाई आर्ट, और it includes visual arts, specially painting, classical music, performing arts, for instance English cinema, opera. अब इंग्लिश सिनेमा में भाई आम लोग तो जाते नहीं नॉर्मली, ज़्यादातर बड़े लोग बैठे होते हैं ओपेरा वगैरह में, क्लासिकल थिएटर्स जो होते हैं, पोइट्री वगैरह, ये सब High culture है। ठीक है, so high culture is often seen as the representative of the highest form of artistic and literary accomplishments of a society. फिर आता है ट्राइबल कल्चर, नाम से पता चल रहा है आपको। So the tribal culture refers to the culture of any tribe, किसी भी जनजाति का या किसी भी ट्राइब का कल्चर ट्राइबल कल्चर कहलाता है। There are many tribes in India, Bharat में बहुत सारी ट्राइब्स हैं, which have their own distinct culture, और हर ट्राइब का अपना एक अलग कल्चर है। ठीक है, the current tribal population of India is approximately 20 million, लगभग 20 मिलियन लोग जो हैं ट्राइबल लोग रहते हैं इंडिया में। It clearly shows the range of variations in their culture, और ये 20 मिलियन लोग जो हैं इनकी सभी के ट्राइब्स अलग-अलग हैं। सो, कितना डाइवर्स है इंडिया।
However there are certain commonalities, ठीक है, commonalities which can be discerned across tribes. For instance, दे, देखो कल्चर बेशक सभी ट्राइब्स का अलग है, पर कुछ कॉमन बातें हैं इन सभी में। एक तो ये है कि ये सारे लोग जो हैं नेचर के ऊपर डिपेंड रहते हैं, नेचर से जो प्रोडक्ट मिलता है, जंगलों में रहते हैं। उनकी लाइफ स्टाइल काफ़ी अजीब सी होती है, अलग ही मतलब थोड़ी सिंप्लिसिटी बहुत ज़्यादा होती है, उनका बिहेवियर काफ़ी अच्छा होता है और उनकी जो जजमेंट्स हैं वो काफ़ी अर्नेस्ट होती हैं। उनके जो है मतलब डांस अलग होते हैं, सिंगिंग अलग तरीके के होते हैं, उनके फेस्टिवल्स अलग होते हैं और वो एक अलग तरीके से कच्चा दारू भी पीते हैं, लिक्वर पीते हैं, ठीक है, अपना खुद का बना के। उनके देवी देवता अलग होते हैं। और ट्राइब्स की बात करें तो ओराउन, संथाल, कुकी, ये कुछ ऐसी ट्राइब्स हैं इंडिया की जो फेमस हैं, वैसे तो बहुत सारी हैं। सो कुछ इस तरीके से ट्राइबल लोग दिखते हैं, ठीक है, ये ट्राइब कल्चर हो गया। फिर है आपका folk culture. Folk culture में क्या आता है? Folk culture refer to the local tradition oriented from a culture. Locally जो किसी भी रीजन के अंदर जो एक ट्रेडिशन चल रहा है। So earlier folk culture was understood as largely representative of the traditions and customs of rural groups, but now rural level पे भी और अर्बन लेवल पे भी, दोनों लेवल पे जो भी आपके वहाँ का ट्रेडिशन चलता है वो आपका folk culture में आ जाता है। सो, इंडिया का जो folk culture है वो काफ़ी रिच है और folk culture के अंदर आपकी फोक टेल्स भी आती हैं, folklore, oral traditions, ballads, popular saying, ठीक है, और जो भी आपकी कहानियाँ होती हैं, ठीक है, वो सब आपका आ जाएगा। और इसके अलावा मैं आपको बताऊं folk culture यही है कि किसी भी प्लेस से रिलेटेड कोई भी ट्रेडिशन है उस एरिया का, वही आपका हो जाएगा। भांगड़ा है, गिद्दा है, ये पंजाब का folk culture है, बिहू असम का है। इसी तरीके से अलग अलग राज्यों में, अलग अलग स्टेट्स में, अपने अलग अलग रीजन्स में अपने कल्चर हैं, ट्रेडिशंस हैं। So in India one can find folk tradition for nearly all occasions. Her occasion में आपको यहाँ पे इंडिया के अंदर एक folk culture देखने को मिलता है। बच्चे का जन्म हो, शादी हो, फसल की कटाई का टाइम हो, हार्वेस्टिंग का, फेस्टिवल्स हो, सेक्रीफिशियल रिचुअल्स हो, सभी चीज़ों में folk culture देखने को मिलेगा। फिर आता है आपका कैसेट कल्चर। कैसेट कल्चर में क्या होता है कि भाई कैसेट आपने देखी होगी। सो कैसेट कल्चर क्या है कि जब लार्ज स्केल प्रोडक्शन होता है रिकॉर्डेड कैसेट्स का, म्यूजिक्स का, ठीक है, ऑडियो कैसेट्स का, ये ट्रेंड बन गया था नाइनटीन सेवेंटीज़ के अंदर, ठीक है, जब बहुत सारी कैसेट्स यूज़ होने लगी थी, सस्ती सस्ती आ जाती थी और बहुत ज़्यादा उनका रिप्रोडक्शन हो रहा था। सो, फिर, फिर उसके बाद मल्टी ट्रैक रिकॉर्डिंग सिस्टम्स आ गए थे, काफ़ी मतलब अफोर्डेबल थे। सो कल्चर जो था ये कैसेट वाला, ये काफ़ी प्रेवलेंट रहा, ठीक है। और cassette culture made all kinds of music, और इस कैसेट कल्चर के अंदर हर तरीके के म्यूजिक होते थे। फिल्म का गाना हो, डेवोशनल म्यूजिक हो, पॉपुलर म्यूजिक हो, रीजनल म्यूजिक हो, नॉन फिल्म म्यूजिक हो, या फिर भजन हो, ठीक है, ये सब की कैसेट आती थी। सो ये आपका कैसेट कल्चर है। फिर आता है फिल्म कल्चर।
इसमें क्या है, Indian film industry is one of the oldest film industry in the world. दुनिया भर की फिल्म इंडस्ट्रियों में भारतीय जो फिल्म इंडस्ट्री है वो काफी पुरानी है। In 1913 that first Hindi film Raja Harishchandra was screened. ये इसमें आवाज नहीं थी, ठीक है। और राजा हरीशचंद्र जो है ये सबसे पहले आई इंडिया में। और आलम आरा पहली टॉकी थी, यानी कि जिसमें बोलती फिल्म जिसको हम कहते हैं, जो कि 1931 में आती है। Since then Indian cinema has become an important part of Indian culture. और उसके बाद सिनेमा हमारी लाइफ का एक पार्ट बन चुका है। माइथोलॉजिकल फिल्में आई, कमर्शियल फिल्में आई, हिस्टोरिकल फिल्में आई, आर्ट फिल्में आई। सो इस तरीके से ये कुछ जॉनराज रहे। कमर्शियल फिल्मों का एक ही पर्पस होता था, ज़्यादा से ज़्यादा एंटरटेनमेंट करके पैसे कमाना। फिल्म एक्टर्स के बहुत सारे फैन बन गए, ठीक है। They become the style icons, और लोग उन एक्टर्स को देख के ही अपना स्टाइल वैसा बनाने लगे। ये जो कल्चर मूवीज में दिखाया जा रहा है वो आप खुद कर रहे हो, ठीक है। आपने के जी एफ मूवी देख ली तो आप अपने दाढ़ी और अपने बाल बढ़ा के वैसा बन रहे हो। शाहरुख खान की मूवी देख ली तो आप शाहरुख खान जैसे बन रहे हो, ठीक है। अक्षय कुमार की देख ली तो उसके जैसा स्टाइल कर रहे हो। ये असर पड़ता है हमारे ऊपर, यही फिल्म कल्चर है जिससे हमारा कल्चर जो है वो बदल जाता है। अक्सर हम जो कपड़े पहनते हैं, जो आ, मतलब जो भी हमारे कल्चर में ज़्यादातर चीज़ें दिखती हैं हमें, वो हमारी कहीं ना कहीं मूवीज़ पे भी, मूवीज़ से भी हम इंस्पायर्ड होते हैं। फिर आगे है Dada Saheb Phalke was the father of Indian cinema. जो भारतीय सिनेमा के जनक जो हैं वो दादा साहब फाल्के माने जाते हैं। इसके अलावा पीसी बरुआ, शांताराम, हिमांशु राय, राज कपूर, गुरुदत्त, मनमोहन देसाई, सुभाष घई, डेविड धवन, संजय लीला भंसाली, ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट नेम्स हैं, इनको आप प्रोड्यूसर डायरेक्टर्स कह सकते हैं जिन्होंने काफ़ी अपना कंट्रीब्यूशन दिया इंडियन सिनेमा में। फिर है टेलीविज़न कल्चर। टेलीविज़न देख के भी हमारा कल्चर काफ़ी अफेक्ट होता है कि टेलीविज़न की इंडस्ट्री काफ़ी ह्यूज है, इसको आप सुन भी सकते हो, इसको आप देख भी सकते हो, तो काफ़ी पॉपुलर सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट है टेलीविज़न। और इसमें क्या है कि हर डोमेस्टिक मतलब परिवार में आप देखोगे हर घर में टेलीविज़न होता है, और वो काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन भी हो सकता है बच्चों के लिए, और ऐसा माना जाता है कि उनकी स्टडीज़ पे अफेक्ट डाल सकता है। पर आज की दुनिया में अगर घर में टीवी है तो आप इम्पॉसिबल है कि आप बच्चों को रोक पाओ टीवी देखने से। और यही टीवी में जो दिखाया जाता है वो आपके एटीट्यूड को शेप करता है, आपके वैल्यूज़ को शेप करता है। आप जैसे टीवी में शो देखोगे वैसा आपका एटीट्यूड होता है, ठीक है, और आपका लिविंग पैटर्न भी इसी तरीके से चेंज होता रहता है। फिर है कॉर्पोरेट कल्चर। कॉर्पोरेट कल्चर का मतलब होता है कि किस तरीके से कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ के साथ इंटरेक्ट करती है, मैनेजमेंट कैसा है उनका, ठीक है, और एक्सटर्नल कमर्शियल ट्रांजैक्शंस वगैरह। सो कॉर्पोरेट कल्चर का मतलब यही है कि कंपनी का ड्रेस कोड कैसा है, वहाँ पे वर्क एथिक्स कैसे हैं, बिजनेस आवर्स कितने हैं, turnover, hiring decisions, professionalism. So for instance अगर आप देखो तो बड़ी-बड़ी जो मल्टीनेशनल कंपनियां होती हैं वो जानी जाती हैं अपना फ्रेंडली कॉर्पोरेट कल्चर के लिए। उनके जो वहाँ पे एम्प्लॉय काम करते हैं वो एक फ्रेंडली एनवायरनमेंट में रहते हैं। जैसे गूगल एक कंपनी है, वो बताती है कि हमारे यहाँ पे कंपनी कल्चर काफ़ी अच्छा है, हम अपने एम्प्लॉयज़ को हर तरीके की फैसिलिटीज़ देते हैं, फ्री का लंच हो, मेडिकल फैसिलिटीज़ हो, और इसके अलावा फिटनेस सेंटर, कार वॉश वगैरह, ये सारा कुछ गूगल देता है अपने एम्प्लॉयज़ को। तो यही एक कॉर्पोरेट कल्चर है, ठीक है। फिर आता है कोर्टली कल्चर कल्चर इसमें क्या है कि भाई हिस्टोरिकली इसकी काफ़ी पुरानी हिस्ट्री रही है कि मौर्यन एम्पायर से लेकर मुगल्स तक, ठीक है, जो कोर्टली कल्चर है ये चला है। कोर्ट पोएट्स होते थे, डांस करने वाले होते थे, गाने वाले होते थे, और गुप्ता पीरियड में भी काफ़ी रहे हैं, ठीक है, और दिल्ली सल्तनत के टाइम पे रहे, मुगल एम्पायर के टाइम पे कोर्ट कल्चर रहा। और ये कोर्ट कल्चर जो है ये कोर्टली लाइफ को दिखाता है, अंदर कैसे मैनर्स होते थे, एथिक्स कैसे थे, एटिकेट्स कैसे होते थे। ओके, सो ये सब आपको यहाँ पे याद रखना है। फिर आता है आपका मॉल कल्चर। तो आज की डेट में मॉल एक ऐसी जगह बन गई है जहाँ पे लोग अपने फ्री टाइम में जाना पसंद करते हैं, ठीक है, लगातार लोग वहाँ पे गैदरिंग करते हैं, एक्टिविटीज़ करते हैं, शॉपिंग करते हैं, मूवीज़ देखते हैं। और इसके अलावा जो है जहाँ पे लोग अपने लंबे समय तक मतलब खाली टाइम में जब भी वो है वहाँ पे बिताते हैं जाके। सो ज़्यादातर जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं, जो बड़े बड़े शहर हैं, वहाँ पे आपके लिए जो मॉल जो है ये एक ऐसी डेस्टिनेशन बन गई है जहाँ लोग अपने खाली टाइम पे जाना पसंद करते हैं। फिर है मीडिया एंड कल्चर। अब देखो मीडिया का सबसे बड़ा रोल होता है, तो जैसा आप देखोगे मीडिया में वैसा ही आपका भी कल्चर डेवलप होता जाएगा। सो, ये कनेक्शन है भाई मीडिया और कल्चर का। Media plays a crucial role in the shaping up of popularisation. लोगों को किस तरीके से पॉपुलराइजेशन मतलब और किस तरीके से किसी भी कल्चर का प्रोपोगेशन करना है, ये सारी चीज मतलब जो चीज़ें हैं मीडिया कहीं ना कहीं इसमें रोल प्ले करती है। With all kinds of publicity and advertisements, आप जो ऐड देखते हो वो कल्चर का फिर आपके ऊपर इफेक्ट आता है। आप जीन्स की ऐड देख रहे हो तो आप जीन्स पहनोगे, ये वेस्टर्न कल्चर आ गया। सो मीडिया का एक बहुत बड़ा हाथ है इसमें। In this manner media is influential. Media बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है और एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है सोशल और कल्चरल डेवलपमेंट में। सो, इसी के साथ हमारा ये पहला चैप्टर खत्म होता है। अगर आपको video पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा video को लाइक कर दें, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं कि video कैसी लगी और ज़्यादा से ज़्यादा video को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।